और इस पर पुल कर दिया, गेंद हवा में, फील्डर गेंद के नीचे और एक आसान सा कैच लेकर यहाँ बड़ी विकेट हासिल की। और इस पर पुल कर दिया, गेंद हवा में, फील्डर गेंद के नीचे और एक आसान सा कैच लेकर यहाँ बड़ी विकेट हासिल की। जहांजेब सुल्तान की विकेट यहाँ हासिल कर ली है जफर अली बरोही ने। तो पहला नुकसान सत्रह के मजमुए पर जहांजेब सुल्तान की सूरत में, जो नौ गेंदों पर सोलह रन बनाने के बाद आउट हुए। शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल किया, लेकिन फील्डर ने एक आसान सा कैच लेकर पहला धचका कलीम एसोसिएट की टीम को जहांजेब सुल्तान की सूरत में। फिर बरोही, और ये अच्छी गेंद थी, पड़ने के बाद बाहर की जानिब निकली, बिल्कुल भी समझ नहीं सके। यकीनन गेंद पड़ने के बाद अंदर की जानिब आई, बिल्कुल भी समझ नहीं सके उमर खान। ये अच्छी गेंद, विकेटों में आती हुई गेंद और अंदाज से खेले। ये अच्छी गेंद थी, विकेटों में आती हुई गेंद मोहतात अंदाज से खेले। वो ग्यारह अशारिया दो नौ है, तो अच्छे खासे रन्स बनाने हैं और अच्छी खासी जिद्दोजहद करनी होगी कलीम एसोसिएट की टीम को। एक और अच्छी गेंद विकेट कीपर के पास चली गई। स्कोर बढ़ता हुआ पच्चीस। ये अच्छी गेंद थी जफर अली बरोही की। ये स्लो वन थी, चकमा दिया, बिल्कुल भी समझ नहीं सके। ओवर मुकम्मल हुआ चार के बाद छब्बीस, एक विकेट के नुकसान पर कलीम एसोसिएट।
ستا اواز نه ځي مخه.
तो यहाँ पर एक और विकेट गिर चुकी है। वजाहत अली आउट हो चुके हैं। पाँच रन बनाने के बाद उनकी विकेट हासिल की अली असगर ने। देखना होगा कि दोनों बैट्समैन किस हद तक कामयाब हो पाएँगे। ये गेंद हल्की सी लो रही, स्वीप करना चाहते थे, कामयाब नहीं हो सके। गेंद चली गई विकेट कीपर के पास। तक दो रन देकर एक विकेट हासिल की है। एक और अच्छी गेंद, बैट और पैड को साथ मिलाते हुए मोहतात अंदाज से खेले, एक रन हासिल किया। ओवर मुकम्मल हुआ। यहाँ पर आठ आठ के बाद चौंसठ, तीन विकेटों के नुकसान पर कप्तान आए हैं राहिल चांडियो, जिन्होंने बैटिंग में बड़ी शानदार बैटिंग की। पैंतीस, छत्तीस गेंदों पर तिहत्तर रन की एक शानदार इनिंग खेली। यकीनी तौर पर एक अहम किरदार अदा किया था बैटिंग बैटिंग में, लेकिन अब देखना होगा कि बॉलिंग में भी ज़िम्मेदारी के साथ खुद आए हैं बॉलिंग करने के लिए। इस मरतबा बोल्ड कर दिया और यहाँ पर बॉलिंग में भी अपने जौहर दिखाते हुए पहली विकेट हासिल कर ली। राहिल चांडियो की ये गेंद रमीज शाहिद बिल्कुल भी समझ नहीं सके, हिट लगाना चाहते थे, गेंद स्टंप से जाकर टकराई तो चौथा नुकसान। राहिल चांडियो एक विकेट हासिल कर चुके हैं। सात अंदाज से खेले। ऑन साइड पर फहद अंसारी आए हैं बैटिंग करने के लिए, विकेट कीपर बैट्समैन है। और इस मरतबा कट करना चाहते थे और गेंद जाकर स्टंप से टकराई तो दूसरी विकेट हासिल की इस ओवर में राहिल चांडियो ने। तो पांचवा नुकसान कलीम एसोसिएट की टीम को सड़सठ के मजमुए पर। बिलाखिर बड़ी विकेट हासिल की। सत्तार को आउट कर दिया है। यकीनी तौर पर पहले बैटिंग में और अब बॉलिंग में अपने जौहर दिखाते हुए कप्तान राहिल चांडियो तीन रन देकर दो विकेटें हासिल कर ली हैं। अड़सठ रन है और दसवें ओवर का खेल जारी है। नादर शाह एक और गेंद खाली चली गई अली असगर की। मजीद दरकार है, सामना करेंगे फहद अंसारी अली असगर का। ये गेंद लो रही। आधी टीम आउट होके पवेलियन की तरफ वापस जा चुकी है। नादिर शाह और फहद अंसारी इस वक्त क्रीज पर मौजूद हैं। ऑन साइड की जानिब खेले, जल्दी करनी होगी, तेजी के साथ एक रन हासिल किया दूसरे के लिए, लेकिन जफर बरोई के हाथ ये गेंद ना आई, जिसके नतीजे में दो रन बड़ी तेजी के साथ हासिल किए। और यहाँ पर एक और विकेट चटका दी। नादिर शाह बिलाखिर आउट हो चुके हो। ये तीसरी विकेट आई राहिल चांडियो के हिस्से में। एक अशारिया चार ओवर के खेल में तीन विकेटें हासिल कर ली हैं। बड़ी सुस्त रफ्तारी के साथ रन बनते हुए ज़रूरत इस बात की बिल्कुल भी नहीं है कलीम एसोसिएट की टीम को। एक और मोहतात अंदाज लॉन्ग ऑफ की जानिब खेलकर एक रन मजीद मिला। साजिद अली ओवर मुकम्मल हो चुका है। चौदह चौदह के बाद बानवे छः विकेटों के नुकसान पर राहिल चांडियो आए हैं अपने कोटे का चौथा ओवर करने के लिए। चौदह रन देकर तीन विकेटें हासिल कर रखी हैं। लॉन्ग ऑफ की जानिब खेले फहद अंसारी, एक रन हासिल किया। छियानवे आहिस्तगी के साथ खेले, बैकफुट पॉइंट की जानिब फील्ड अबूर न कर सके। एक और अच्छी गेंद खाली चली गई राहिल चांडियो की। और इस मरतबा बोल्ड कर दिया सज्जाद अली ने उसामा कलीम को। कि बड़ी शानदार बॉलिंग रही आज सोहेल स्ट्राइकर लाड़काना की जानिब से, और ख़ास तौर कप्तान ने अहम किरदार अदा किया राहिल चांडियो ने।